क्रिकेट के बगवान कहे जाने वाले सचिन तंदूलकर के बेटे अरजुन तंदूलकर को मुंबई की अंडर 19 टीम में चुन लिया गया है दरसल अरजुन बरोदा में होने वाले जवाई लेले ओल इंडिया अंडर 19 इंविकेशनल वन डे टूर्नमेंट में हिस्सा लेंगे इससे पहले अरजुन मुंबई की अंडर 14 और अंडर 16 टीमों के लिए खेल चुके हैं लेकिन ये पहला मुखा है जब अरजुन को मुंबई की अंडर 19 टीम में शामिल किया गया है इसलिए ये अरजुन के लिए एक बड़ी उपलब दी है जवाई लेले वन डे टूर्नमेंट 16 सब्तमबर से बरोदा में शुरू होगा और ये 23 सब्तमबर तक चलेगा आपको बता दें कि अरजुन बाए हाथ के ओल राउंडर खिलाडी है जिने बाए हाथ की उनकी टेज गेंदबाजी के लिए जारा जाता है बता दें कि अरजुन इससे पहले तब सुर्फियों में आये थे जब उनकी टेज गेंदबाजी के सामने जून में दक्षीन अफरीका के खिलाव टेस्स सिरीज से पहले अब्यास मैच के दुरान इंगलेंड के बलेबाज जॉनी बरिस्टो चोट लगने पर दर्द से करहाते हुए नदर आए थे इसके अलावा अरजुन जुलाई में हुए महिला वर्ड कप के दुरान इंगलेंड के खिलाब खिताबी मुकाबले से पहले बारती महिला क्रिकेट टीम के साथ प्रैक्टिस करते नदर आये थे क्रिकेट के ऐसे और अपडेट के लिए हमारे चैनल को फ्री में सब्सक्राइब करें धन्यवाद